बोलिए लक्ष्मी गणेश भगवान की जय। आज का राशिफल, आज का यानी कि चौदह ग्यारह दो हज़ार उन्नीस का दिन आप सभी के लिए कैसा रहने वाला है, आज के इस वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूं। मित्रों, गुड मॉर्निंग इंडिया, आदाब, सलाम, सत श्री अकाल, नमस्कार, सुप्रभात। केम छो, कसे काय, केरो हाल है, कैसे हैं आप लोग, केना छी यहाँ सब, कैसन बानी, how are you. आप लोग बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, दुरुस्त होंगे और आपका समय मज़े में बीत रहा होगा, मैं ऐसा सोचता हूं। आइए मित्रों, इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूं आज का राशिफल, आज का दिन आपके लिए कैसा रहने वाला है, आइए जानते हैं। आज का सदविचार जो बदल दे आपकी जिंदगी, thought of the day will change your life. अपनी छवि का ध्यान रखें, अपनी छवि का ध्यान रखें, क्योंकि इसकी आयु आपकी आयु से कहीं ज़्यादा होती है। आप जब तक जिंदा हैं तब तक तो वो है ही, लेकिन आपके मर जाने के बाद भी आपकी चर्चा तो नहीं होगी, लेकिन आपके छवि की चर्चा जरूर होगी कि आप कैसे थे। इसलिए अपने छवि का हमेशा ध्यान रखें। आज का पंचांग, आज का पंचांग यानी कि आज तिथि जो है वो द्वितीया है, रोहिणी नक्षत्र है, कृष्ण पक्ष है, गुरुवार है, सूर्योदय छः बज के बयालीस मिनट ए एम में हो रहा है और चंद्रोदय छः बज के संतावन मिनट पी एम में, चंद्र राशि वृषभ, सूर्यास्त जो है पाँच बज के अट्ठाईस मिनट पी एम में हो रहा है और चंद्रास्त जो है वो आठ बज के पाँच मिनट ए एम में। हेमंत ऋतु है मित्रों, और दिन काल जो होगा वो दस घंटा पैंतालीस मिनट का हो गया दिन, यानी कि ग्यारह घंटे से भी पंद्रह मिनट कम गए। ये जो महीना है वो माघ है अथवा मार्ग शीर्ष भी आप कह सकते हो। आज का जो शुभ समय है जिसमें कोई अच्छा काम, बढ़िया काम कर सकते हो, वो है ग्यारह बज के तैंतालीस मिनट ए एम से लेकर के बारह बज के छब्बीस मिनट पी एम तक का, जिसमें आप चाहें तो कोई भी शुभ काम कर सकते हैं। अशुभ समय जो है, दुष्ट मुहूर्त जो है आज वो है दस बज के सत्रह मिनट ए एम से लेकर के ग्यारह बजे ए एम तक का, और दूसरा जो दुष्ट मुहूर्त है वो है दो बज के छत्तीस मिनट पी एम से लेकर के तीन बज के उन्नीस मिनट पी एम तक का। राहुकाल जो है वो है एक बज के छब्बीस मिनट पी एम से दो बज के छियालीस मिनट पी एम तक का। और आज जो दिशा शूल है वो दक्षिण दिशा की तरफ है, यानी कि दक्षिण दिशा की यात्रा जो है आज आपको नहीं करनी है, क्योंकि ये यात्रा आज आपके लिए शुभ नहीं है, क्योंकि आज दक्षिण दिशा में शूल है। लेकिन फिर भी अगर आप आज यात्रा करना चाहते हो तो आज आपके लिए उपाय ये है कि घर से थोड़ा दही खा करके निकलें, उसके बाद ही दक्षिण दिशा की यात्रा करें। तो मित्रों, यही थी आज की पंचांग।
मेष राशि, मेष। मित्रों, मेष के सामने जो आपको अक्षर दिखाई दे रही है, नाम अक्षर लिखा हुआ है, जैसे कि चू, चे, चो, ला, ली, लू, ले, लो और अ। इनमें से अगर किसी भी अक्षर से, यानी कि किसी भी अक्षर से आपका नाम शुरू होता है तो आपकी राशि मेष हुई। जैसे कि अ अक्षर पर में आपका नाम है अमरेश, अमन। जैसे कि आ, ली अक्षर पर में आपका नाम है लीला, ला अक्षर पर में जैसे कि नाम है आपका लाला। और ऐसे ही आपका चौ अक्षर पर में भी नाम होगा। अब क्या कैसे नाम है मुझे तो उतना नाम याद नहीं, लेकिन आपका क्या नाम है कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं। मित्रों, कहने का मतलब यह है कि इनमें से किसी भी अक्षर से आपका नाम शुरू होता है तो आपकी राशि मेष हुई। आपके राशि स्वामी हुए मंगल देवता और आपका जीवन रत्न हुआ मूंगा। मित्रों, अगर आप कोई रत्न, पत्थर, स्टोन, जेम्स, चाहे अपनी भाषा में आप जो भी कहते हो, धारण करना चाहते हो तो आप मूंगा नाम का रत्न धारण कर सकते हो। लेकिन मित्रों, जो हमारे भाई बंधु मूंगा को धारण करने में सक्षम नहीं होंगे, वो लोग मूंगा के बदले में, जीवन रत्न के बदले में जीवन मंत्र का जाप करेंगे। पहले मैं मूंगा के फायदे और नुकसान आपको बता देता हूं। मित्रों, मूंगा रत्न धारण करने से आप में साहस में वृद्धि हो जाएगी, आत्मविश्वास आपका चमत्कारिक रूप से कई गुना बढ़ जाएगा। जो लोग पुलिस में हैं, आर्मी में हैं, डॉक्टर हैं, प्रॉपर्टी का काम करने वाले हैं, हथियार निर्माण करने वाले हैं, सर्जन हैं, कंप्यूटर सॉफ्टवेयर अथवा हार्डवेयर इंजीनियर हैं, इन सभी लोगों को मूंगा धारण करना चाहिए, इनको विशेष लाभ प्राप्त होगा। मित्रों, जैसे कि किसी व्यक्ति को रक्त संबंधी कोई बीमारी है, मिर्गी है, पीलिया है, तो उस व्यक्ति को भी मूंगा धारण करना चाहिए, इससे उनको विशेष लाभ होता है। और विशेष लाभ ही नहीं होता, इस बीमारी को ये दूर करने का क्षमता भी रखता है। मित्रों, लेकिन जो लोग इस रत्न को धारण करने में सक्षम नहीं हैं, उनके लिए उनका जीवन मंत्र है। जीवन मंत्र का भी वो लोग जाप कर सकते हैं। जीवन मंत्र के जाप से भी बहुत चमत्कारिक फायदा होगा। मंत्र है ओम मंग मंगलाय नमः, ओम मंग मंगलाय नमः। इस मंत्र के जाप से अगर आपके परिवार में आपकी माता से अनबन रहती है, आपके पर्सनालिटी को अगर आप बोल्ड करना चाहते हो, आपका मन अगर जल्दी घबरा जाता है, ज़्यादा डर लगता है, अथवा आपके साहस में कमी है, आत्मविश्वास में कमी है, तो इन सभी को ये मंत्र दूर करेगा। आपके जीवन से सभी समस्याओं का ये धीरे धीरे करके अंत करेगा। तो जो लोग रत्न को धारण करने में सक्षम नहीं है वो इस मंत्र का जाप करें। शर्त यह है कि इस मंत्र का जाप वो मंगलवार के दिन से ही प्रारंभ कर सकते हैं। और दूसरा शर्त यह है कि इस मंत्र का जाप दैनिक रुद्राक्ष के माला पर में कम से कम 108 बार करना है।
मेष राशि वालों का आज का राशिफल यानी कि 14 नवंबर 2019 दिन गुरुवार। मित्रों, अपना धैर्य न खोएं, खासतौर पर मुश्किल हालात में आज आपको भूमि, रियल एस्टेट या सांस्कृतिक परियोजनाओं पर ध्यान केंद्रित करने की ज़रूरत है। अपने जीवन साथी के साथ प्यार, अपनापन और स्नेह महसूस करेंगे। आज आप साथ में कहीं घूमने फिरने जाकर अपने प्रेम जीवन में नई ऊर्जा का संचार कर सकते हैं। आपके पास आज अपनी क्षमताओं को दिखाने के मौके होंगे। कोई आध्यात्मिक गुरु या बड़ा आपकी सहायता भी कर सकता है। आपका जीवन साथी बिना जाने कुछ ऐसा खास काम कर सकता है जिसे आप कभी भुला नहीं पाएंगे। मित्रों, स्वास्थ्य के लिहाज से आज का दिन आपका बढ़िया नहीं है। धन संपत्ति के मामले में समय अच्छा है। पारिवारिक जीवन भी अच्छा रहने वाला है। प्रेम संबंध और वैवाहिक जीवन के मामले में भी समय जो है आपका वो बढ़िया रहने वाला है। बिजनेस आज आपका अच्छा चलेगा, फायदा ज़्यादा नुकसान कम के चांसेस दिखाई दे रहे हैं। धन संपत्ति के मामले में तो समय अच्छा है ही, बाकी आपका पढ़ाई लिखाई में भी मन लगेगा और अगर आज कोई रिजल्ट आने वाला है तो वो भी अच्छा रहेगा। मित्रों, अगर आप नौकरी करते हैं तो नौकरी करने वाले लोगों के लिए भी आज का दिन बढ़िया है। उपाय ये है कि अपने से बड़ी स्त्री जैसे कि माँ, दादी, नानी या कोई बुजुर्ग महिला का आशीर्वाद ग्रहण करें। इससे आपका स्वास्थ्य यानी कि हेल्थ जो है वो अच्छा रहेगा। तो यही थी मेष राशि वालों की आज की राशिफल। वृषभ राशि, वृषभ राशि के बारे में अब हम जानने वाले हैं। मित्रों, वृषभ के सामने जो आपको अक्षर दिखाई दे रही है जैसे कि ई, उ, ए, ओ, व आकार, व दीर्घी अथवा हर्षिकार, व दीर्घु अथवा हर्षुकार, वे और वो, इन सब में से अगर किसी भी किसी भी अक्षर से आपका नाम शुरू होता है तो आपकी जो राशि है वो वृषभ हुई। आपके जो राशि स्वामी हैं वो शुक्र देवता हुए और आपका जो जीवन रत्न है वो हीरा हुआ। मित्रों, क्योंकि हमारे बहुत सारे भाई बंधु ऐसे हैं जो हीरा को धारण करने में सक्षम नहीं होंगे, तो वो लोग जो लोग मध्यम वर्गीय हैं वो हीरा के बदले में ओपल नाम का एक रत्न आता है वो धारण कर सकते हैं अथवा ओपल फायर भी धारण कर सकते हैं। लेकिन जो लोग उसको धारण करने में सक्षम नहीं होंगे वो लोग ओपल के बदले में स्फटिक धारण करेंगे, फ़ायदा वो भी उतना ही करेगा। अंतर क्या है कि स्फटिक आपको डेढ़ से दो साल बाद चेंज करना पड़ता है, ओपल आपको ओपल आपको चार से पाँच साल के बाद लगभग चेंज करना पड़ता है और हीरा जो है लगभग पंद्रह से बीस साल के बाद, या यूँ कहूँ तो वो आजीवन ही रह जाता है, धीरे धीरे करके पावर उसमें से समाप्त हो जाती है। लेकिन जो हमारे भाई बंधु इन तीनों में से किसी भी रत्न को धारण करने में सक्षम नहीं होंगे, उनके लिए मैं बताने जा रहा हूँ उनका जीवन रत्न के बदले में जीवन मंत्र। मित्रों, जीवन मंत्र के द्वारा भी फायदा आप बराबर का ले सकते हो। जीवन मंत्र है आपका ओम शुंग शुक्राय नमः, ओम शुंग शुक्राय नमः, ओम शुंग शुक्राय नमः। इसमें शुंग जो है वही बीज मंत्र है और वही एक ऐसा शब्द है जिस पर वृषभ राशि वालों की ज़िंदगी टिकी हुई है। मित्रों, तो इस मंत्र का आप दैनिक जरूर जाप करें, आपको फ़ायदा बराबर का होगा। और इसका शर्त यह है कि इस मंत्र का जाप आप केवल और केवल शुक्रवार के दिन से स्टार्ट कर सकते हो। और दूसरा शर्त यह है कि इस मंत्र का जाप आप रुद्राक्ष के माला पर में करोगे। मित्रों, फ़ायदा बराबर का होगा, चाहे आप रत्न रत्न धारण करो अथवा मंत्र धारण करो। मैं आपको बता दूं कि इसको धारण करने से विशेष रूप से क्या-क्या फ़ायदा होगा आपका। ये एक ऐसा रत्न है अथवा ये एक ऐसा मंत्र है जिसके जाप करने से आप बहुत कम समय में मालामाल हो सकते हो। मित्रों, इसके मंत्र के जाप करने से अथवा इस रत्न को धारण करने से क्या होगा कि आपके रूप में वृद्धि होने लगेगी, आपकी सौंदर्य जो है बढ़ने लगेंगे, आपका यश बढ़ने लगेगा, इज्जत और प्रतिष्ठा में प्रचुर मात्रा में वृद्धि होगी। कहते हैं कि जिस किसी व्यक्ति को मधुमेह, चीनी अथवा शुगर की बीमारी है, अगर वो व्यक्ति इस मंत्र का जाप करता है तो उस व्यक्ति के जीवन से वो बीमारी सदा सदा के लिए दूर हो जाती है। मित्रों, इसके अलावा अगर आपके वैवाहिक जीवन में कोई समस्या आ रही है तो वो भी दूर हो जाएगी। आपके आपसी संबंध में अगर कोई परेशानी आ रही है तो वो भी दूर हो जाएगी। इसलिए इस मंत्र का दैनिक जाप करें अथवा इस रत्न को वृषभ राशि वाले निश्चित रूप से धारण करें। वृषभ राशि वालों का आज का राशिफल, आज यानी कि 14 नवंबर 2019 दिन गुरुवार। आज का दिन वृषभ राशि वालों के लिए कैसा रहने वाला है, आइए जानते हैं। अपने मानसिक स्वास्थ्य का ध्यान दें जो आध्यात्मिक जीवन के लिए आवश्यक है। मस्तिष्क जीवन का द्वार होता है, क्योंकि अच्छा बुरा सब इसी के माध्यम से आता है। यही जिंदगी की समस्याएं दूर करने में सहायक सिद्ध होता है और सही सोच से इंसान को आलोकित करता है। दिन चढ़ने पर वित्तीय तौर पर सुधार आएगा। आपके आकर्षण और व्यक्तित्व के जरिए आपको कुछ नए दोस्त मिलेंगे। जिंदगी के एक नया मोड़ आ सकता है जो प्यार और रोमांस को लंबी और नई दिशा देगा। वरिष्ठ से आपको पदोन्नति या लंबे वक्त से लटके किसी काम के पूरे होने का तोहफा मिल सकता है। तनाव से भरा दिन है जब नज़दीकी लोगों से कई मतभेद उभर सकते हैं। वैवाहिक जीवन को अधिक सुखमय बनाने के आपके प्रयास उम्मीद से ज़्यादा रंग लाएंगे। मित्रों, स्वास्थ्य के लिहाज से आज का दिन बढ़िया है। धन संपत्ति के मामले में भी समय आपका अच्छा है। पारिवारिक जीवन आपका अच्छा रहने वाला है। प्रेम संबंध और व्यवसाय वैवाहिक जीवन के मामले में भी समय बहुत बढ़िया है। बिजनेस भी आज आपका बढ़िया चलने वाला है। पढ़ाई लिखाई में विद्यार्थी को मन लगेगा। नौकरी करने वाले लोगों के लिए भी आज का दिन अच्छा है। अगर कोई रिजल्ट आने वाला है तो वो भी पॉजिटिव होगा। मित्रों, उपाय आपके लिए ये है कि नौकरी और बिजनेस में उन्नति के लिए घर में तिल के तेल का अगर आप दीपक जलाते हैं तो आपके लिए अच्छा रहेगा। तो यही थी वृषभ राशि वालों की आज की राशिफल।
आइए जानते हैं मिथुन राशि के बारे में। मित्रों, मिथुन मिथुन के सामने जो आपको अक्षर दिखाई दे रहा है, जैसे कि क, का, की, कु, घ, अ, छ, के, को और ह, इनमें से अगर किसी भी अक्षर से आपका नाम शुरू होता है तो आपकी जो राशि है वो मिथुन हुई। जैसे कि अगर आपका नाम है कमलेश तो आपकी राशि मिथुन हुई। जैसे कि आपका नाम है किरण तो आपकी राशि मिथुन हुई। इसी प्रकार से आप आगे बढ़ते चले जाओगे, लास्ट में है ह, तो ह से जैसे कि नाम है आपका हंसराज तो आपकी राशि मिथुन हुई। आपका क्या नाम है मिथुन में, आप मुझे कमेंट करके बताएं। और आपके राशि स्वामी हुए बुध देवता और आपका जीवन रत्न जो है वो पन्ना हुआ। मित्रों, अगर आप कोई रत्न, पत्थर, स्टोन, अंगूठी, जेम्स, चाहे आप अपनी भाषा में जो भी कहते हो, धारण करना चाहते हो तो पन्ना नाम का एक ऐसा रत्न है जिसको आप धारण कर सकते हो। मित्रों, क्योंकि पन्ना एक काफ़ी महंगा रत्न है, हो सकता है आप में से हमारे बहुत सारे भाई बंधु इसे अफोर्ड ना कर पाएँ और धारण नहीं कर पाएँ। तो पन्ना के बदले में आप उसका छोटा भाई यानी कि ओनेक्स धारण कर सकते हो। ओनेक्स और पन्ना में अंतर ये है कि ओनेक्स जो आप धारण करोगे तो डेढ़ से दो साल के बाद उसको आपको चेंज करना होगा, और पन्ना अगर धारण करोगे तो उसको आप दस साल तक पहन के रख सकते हो। मित्रों, लेकिन जो लोग ओनेक्स अथवा पन्ना दोनों में से कुछ भी धारण करने में सक्षम नहीं है, अपने जीवन रत्न को धारण करने में सक्षम नहीं है, तो वो लोग इसके बदले में अपने जीवन रत्न के बदले में जीवन मंत्र का जाप करेंगे। जीवन मंत्र है ओम बंग बुधाय नमः, ओम बोंग बुधाय नमः, ओम बोंग बुधाय नमः। ये आपका जीवन मंत्र है। मिथुन राशि वाले का जो संपूर्ण जीवन टिका हुआ है वो बोंग नाम का बीज मंत्र है, उस पर टिका हुआ है। तो आपको इसका प्रत्येक दिन जाप करना है। शर्त यह है कि इस मंत्र का जाप आप बुधवार के दिन से स्टार्ट करोगे और प्रत्येक दिन 108 बार करोगे, क्योंकि आपका जो लकी डे है, भाग्यशाली दिन है, वो बुधवार ही है और लकी कलर जो है वो हरा है। मित्रों, इससे क्या फ़ायदा होगा आपको मैं बता देता हूँ। अगर इस मंत्र का जाप करते हो अथवा इस रत्न को धारण करते हो तो इससे आपकी चमत्कारिक रूप से स्मरण शक्ति बढ़ जाएगी, आपकी याददाश्त शक्ति, मेमोरी पावर बहुत तेज हो जाएगी। हाजमा नाम का अगर बीमारी है तो वो दूर हो जाएगा। नौकरी अथवा व्यापार में अगर उन्नति नहीं हो रही है तो उसमें उन्नति होने लगेगी। आर्थिक स्थिति अगर आपकी कमज़ोर है तो वो आपकी सुदृढ़ हो जाएगी और आर्थिक स्थिति इतनी सुदृढ़ हो जाएगी जो आपको कोई हिला नहीं पाएगा। रुपये पैसे की कहीं से भी कोई दिक्कत है तो वो सब दूर हो जाएगा। इसलिए मित्रों, आप इस रत्न को अथवा इस मंत्र का जाप करें। आपके जीवन से धीरे धीरे करके जैसे जैसे मंत्र की संख्या बढ़ेगी, आपके जीवन से समस्याओं की संख्या घटती चली जाएगी।
मिथुन राशि वालों का आज का राशिफल यानी कि 14 नवंबर दिन गुरुवार 2019। अपने डर का इलाज का वक्त आ चुका है। आपको समझना चाहिए कि न सिर्फ यह शारीरिक ऊर्जा को चूस लेता है बल्कि जिंदगी को भी कम कर देता है। दिन के दूसरे हिस्से में आर्थिक तौर पर फायदा होगा। अगर आप सामाजिक जलसों और कार्यक्रमों में भाग लेंगे तो आप अपने संगी साथियों की फहरिस्त में इजाफा कर सकते हैं। प्यार की ताकत आपको प्यार करने की वजह देती है। अपने वरिष्ठों को नज़रअंदाज न करें। आपको याद रखने की ज़रूरत है कि भगवान उसी की मदद करता है जो खुद अपनी मदद करता है। जो यह समझते हैं कि शादी सिर्फ सेक्स के लिए होती है वो गलत है, क्योंकि आज आपको सच्चे प्यार का एहसास भी होगा। स्वास्थ्य के लिहाज से आज का दिन आपका बढ़िया रहने वाला है। धन संपत्ति के मामले में भी समय अच्छा है। पारिवारिक जीवन भी बढ़िया रहने वाला है। प्रेम संबंध और वैवाहिक जीवन के मामले में आज का समय आपका सबसे बढ़िया, सबसे उत्तम, सबसे बेहतर रहने वाला है। हाँ, स्वास्थ्य के लिहाज से आज का दिन आपका तो बढ़िया है ही, लेकिन व्यवसाय के मामले में आज का समय आपका अच्छा नहीं है। बिजनेस में घाटा होने की संभावना है, इसलिए संभल के रहें। विद्यार्थियों को आज पढ़ाई लिखाई में मन नहीं लगेगा। अगर कोई रिजल्ट आने वाला है तो वो आपके इच्छा के मुताबिक नहीं होगा। नौकरी करने वाले लोगों को संघर्ष और परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। उपाय यह है कि पीले वस्त्रों का पीले वस्त्रों का अधिक प्रयोग करने से नौकरी और बिजनेस में उन्नति होगी, इसलिए पीले वस्त्र का प्रयोग करें, आपके लिए अच्छा रहेगा। तो मित्रों, यही थी मिथुन राशि वालों की आज की राशिफल। आइए जानते हैं कर्क राशि के बारे में। मित्रों, कर्क के सामने जो आपको अक्षर दिखाई दे रही है, जैसे कि ही, हु, हे, हो, डा, डी, do, day और डो, इनमें से अगर किसी भी अक्षर से आपका नाम शुरू होता है तो आपकी जो राशि है वो कर्क हुई। आपके जो राशि स्वामी है वो चंद्रमा देवता हुए और आपका जो जीवन रत्न है वो मोती हुआ। मित्रों, अगर आप कोई रत्न, पत्थर, स्टोन, रिंग, जेम्स, चाहे आप अपनी भाषा में जो भी कहते हो, धारण करना चाहते हो तो मोती नाम का एक ऐसा रत्न है जिसको आप धारण कर सकते हो। मित्रों, मोती अथवा मून स्टोन दोनों एक ही है, लेकिन हमारे जो भाई बंधु इस रत्न को धारण करने में सक्षम नहीं होंगे, वो लोग इसके बदले में जीवन रत्न के बदले में जीवन मंत्र का जाप कर सकते हैं। मित्रों, जीवन मंत्र है आपका ओम चंद्रमसे नमः, ओम चंद्रमसे नमः, ओम चंद्रमसे नमः, चंद्रमसे नमः, चंद्रमसे नमः। मित्रों, कर्क राशि वालों का जो संपूर्ण जीवन टिका हुआ है वो केवल चंद्र पर में ही टिका हुआ है। यही इनके जीवन का बीज मंत्र भी है। मित्रों, इस मंत्र का आपको दैनिक रोज 108 बार जाप करना है। इस मंत्र के जाप का दो शर्त है। पहला शर्त यह है कि इस मंत्र का जाप आप दैनिक रोज करोगे 108 बार। और दूसरा शर्त यह है कि इस मंत्र का जाप आप केवल और केवल सोमवार के दिन से स्टार्ट करोगे और रुद्राक्ष के माला पर करोगे। आप गौर करोगे आपके जीवन से धीरे धीरे करके सारे समस्याओं का अंत हो जाएगा। इससे आपको और भी क्या फ़ायदा होगा, जैसे कि आपके मन में सकारात्मक विचार उत्पन्न होना शुरू हो जाएगा, क्रिएटिव आइडियाज आने शुरू हो जाएंगे अद्भुत रूप से, जैसा आपको पहले कभी ना आया होगा। आपके मन से जितनी भी नकारात्मक चीज़ें हैं वो सब धीरे धीरे करके दूर हो जाएंगी, मन की बेचैनी मिट जाएगी। इसे धारण करने पर अगर आपको सर्दी जुकाम रहता है तो वो दूर हो जाएगा, भय मुक्त जीवन हो जाएगा और सुख की तरफ आप आगे बढ़ेंगे। मित्रों, अगर आपकी माता से कुछ अनबन रहती है, टेंशन है, तो वो भी दूर हो जाएगी। अगर आपका मन ज़्यादा चंचल रहता है तो वो भी स्थिर हो जाएगा। मन अगर जल्दी डर जाता है अथवा घबरा जाता है तो वो भी ठीक हो जाएगा। ऐसी अनेक प्रकार की कोई भी समस्याएं हैं आपके जीवन में तो वो सब दूर हो जाएंगी। मित्रों, अगर आप सक्षम हो, पैसे की दिक्कत नहीं है, तो आप मोती धारण करो और जिस किसी भाई बंधु के पास पैसे की दिक्कत है वो लोग इस मंत्र का जाप करें, फायदा बराबर का होगा। कर्क राशि वालों का आज का राशिफल आज यानी कि 14 नवंबर 2019 दिन गुरुवार। मित्रों, भरे पूरे और संतुष्ट जीवन के लिए अपनी मानसिक दृढ़ता में वृद्धि कीजिए। रुका हुआ धन मिलेगा और आर्थिक हालात में सुधार आएगा। दोस्त मददगार और सहयोगी रहेंगे। अचानक हुई रोमांटिक मुलाकात आपके लिए उलझन पैदा कर सकती है। प्रतिस्पर्धा में बढ़त के लिए व्यवसायियों को नई नई योजनाओं और रणनीतियों पर काम करने की जरूरत है। कर्मकांड, हवन, पूजा पाठ आदि का आयोजन घर में होगा। आपका जीवन साथी आपकी कमजोरियों को सहलाएगा और आपको सुखद अनुभूति कराएगा। मित्रों, स्वास्थ्य के लिहाज से आज का दिन आपका सामान्य रहने वाला है। धन संपत्ति के मामले में समय आपका अच्छा है। पारिवारिक जीवन भी ठीक रहने वाला है। प्रेम संबंध और वैवाहिक जीवन के मामले में समय आज आपका सामान्य रहने वाला है, ना ही बहुत बढ़िया ना ही बहुत खराब, मिला जुला ठीक ठाक रहने वाला है। बिजनेस भी अच्छा ही चलने वाला है। पढ़ाई लिखाई में विद्यार्थियों को मन लगेगा। अगर कोई रिजल्ट आने वाला है तो वो भी अच्छा रहेगा। नौकरी करने वाले लोगों के लिए भी आज का दिन बढ़िया है। उपाय आपके लिए यह है कि बर के पेड़ पर दूध चढ़ाएं और फिर गीली हुई मिट्टी से तिलक करें। इससे आपका स्वास्थ्य यानी कि हेल्थ जो है वो बढ़िया रहेगा। तो मित्रों, यही थी कर्क राशि वालों की आज की राशि फल। आइए जानते हैं सिंह राशि के बारे में। मित्रों, सिंह के सामने जो आपको अक्षर दिखाई दे रहा है, जैसे कि म, मा, मी, मु, मे, मो, ट, टा, टी, टू, टे, इन सब में से अगर किसी भी अक्षर से आपका नाम शुरू होता है तो आपकी जो राशि है वो सिंह हुई। आपके जो राशि स्वामी है वो सूर्य देवता हुए। आपका जो जीवन रत्न है वो माणिक्य हुआ। जैसे अगर आपका नाम मंजीत है तो आपकी राशि सिंह हुई, जैसे आपका नाम मीरा है तो आपकी राशि सिंह हुई। इसी प्रकार से लास्ट तक आप चले जाओ, जिस अक्षर पर में भी आपका नाम है इसमें से अगर, तो आपकी राशि सिंह होगी। मित्रों, अगर आप कोई रत्न, पत्थर, स्टोन, अंगूठी, जेम्स, चाहे अपनी भाषा में आप जो भी कहते हो, धारण करना चाहते हो तो माणिक के नाम का रत्न धारण कर सकते हो। मित्रों, जो हमारे भाई बंधु इस रत्न को धारण करने में सक्षम नहीं है, वो लोग माणिक्य के बदले में, यानी कि जीवन रत्न के बदले में जीवन मंत्र का जाप कर सकते हैं। आपका जीवन मंत्र क्या है? ओम सूर्य देवाय नमः, ओम सूर्य देवाय नमः, यानी कि ओम सूर्य देवाय नमः। आपका जो जीवन टिका हुआ है वो सूर्य पे टिका हुआ है। सिंह राशि वाले, आपके जीवन का जो बीज मंत्र है वो सूर्य ही है और आपका संपूर्ण जीवन सूर्य पर में ही टिका हुआ है। इसलिए आपको इस मंत्र का दैनिक जाप करना है। इसका शर्त यह है कि इस मंत्र का जाप आप केवल और केवल रविवार के दिन से ही स्टार्ट कर सकते हो। और दूसरा शर्त यह है कि इस मंत्र का जाप आप केवल और केवल रुद्राक्ष के माला पर में ही कर सकते हो। इन दोनों शर्त को आप अपने जीवन में लागू कर लो, फिर देखो आपके जीवन से सभी समस्याओं का धीरे धीरे करके अंत हो जाएगा। मित्रों, इस रत्न को धारण करने से अथवा इस मंत्र के जाप से आपको क्या-क्या फ़ायदा हो सकता है, आइए मैं आपको बता देता हूँ। अगर इस रत्न को आप धारण करते हो अथवा इस मंत्र को जाप करते हो और आप चाहते हो गवर्नमेंट फील्ड में जाना और आपको परेशानी आ रही है, तो इस रत्न के धारण करने के बाद अथवा इस मंत्र के जाप करने के बाद वो परेशानी नहीं आएगी और बड़ी सुगमता से अगर आपके भाग्य में है तो गवर्नमेंट फील्ड में आप इंटर कर सकते हो, गवर्नमेंट जॉब आपको मिल सकती है। जो लोग प्रशासनिक क्षेत्र में है, एडमिनिस्ट्रेशन के क्षेत्र में, पुलिस, सेना, इन सब क्षेत्र में है, डिसिप्लिन के क्षेत्र में है, तो उन लोगों को ये रत्न धारण करना चाहिए, आपको निश्चित रूप से सफलता प्राप्त होगी। इस रत्न को धारण करने के बाद अथवा इस मंत्र के जाप करने के बाद आपके चेहरे पर में एक बहुत ही अद्भुत सा चमक आ जाएगा, एक तेज आ जाएगा सूर्य की तरह, जो देख करके लोग एक बार में आकर्षित हो जाएंगे। मित्रों, इस मंत्र के जाप का तो कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है, लेकिन इस रत्न के धारण करने के बाद अगर आपको ऐसा कुछ महसूस होता है जैसे कि आपके सिर में दर्द होना, पारिवारिक समस्याओं का बढ़ना, अपयश मिलना, कलंक लगना, तो आप समझ लें कि ये रत्न मुझे सूट नहीं कर रहा है और तत्क्षण फौरन उस रत्न को उतार दें और मंत्र का जाप कंटिन्यू रखें।
सिंह राशि वालों का आज का राशिफल 14 नवंबर 2019 दिन गुरुवार। मित्रों, घर पर तनाव का माहौल आपको नाराज कर सकता है। इसे दबाना आपकी शारीरिक या शारीरिक समस्याओं में इजाफा कर सकता है। शारीरिक गतिविधियों को बढ़ाकर इसे या इससे निजात पाएं। खराब हालात से दूर रहना ही बेहतर होगा। आज का दिन ऐसी चीज़ों को खरीदने के लिए बढ़िया है जिनकी कीमत आगे चलकर बढ़ सकती है। कुछ लोग जितना कर सकते हैं उससे कहीं ज़्यादा करने का वादा कर देते हैं। ऐसे लोगों को भूल जाएं जो सिर्फ गाल बजाना जानते हैं और कोई परिणाम नहीं देते। गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड से धोखा मिल सकता है। आप, आपकी ईमानदारी और उम्दा तरीके से काम पूरा करने की क्षमता आपको शोहरत दिलाएगी। आपका आकर्षक और चुंबकीय व्यक्तित्व सभी के दिलों को अपनी तरफ खींचेगा। किसी पड़ोसी, दोस्त या रिश्तेदार की वजह से वैवाहिक जीवन में अनबन मुमकिन है। मित्रों, स्वास्थ्य के लिहाज से आज का दिन आपका बिल्कुल खराब रहने वाला है। धन संपत्ति के मामले में समय ठीक ठाक रहने वाला है। पारिवारिक जीवन आपका बहुत अच्छा नहीं रहने वाला है। प्रेम संबंध और वैवाहिक जीवन के मामले में तो आज आपका समय बहुत खराब रहने वाला है। बहुत परेशानी होने वाली है भाई साहब आज आपको। व्यवसाय के मामले में समय जरूर अच्छा है। बिजनेस आपका बढ़िया चलेगा। पढ़ाई लिखाई में विद्यार्थियों को मन लगेगा। नौकरी करने वाले लोगों के लिए भी आज का दिन बढ़िया है। अगर कोई रिजल्ट आने वाला है तो वो भी पॉजिटिव होगा। उपाय आपके लिए ये है कि कोढ़ी गूंगे बहरे व्यक्ति की मदद करने से स्वास्थ्य जो है आपका वो अच्छा रहेगा। हेल्थ संबंधी कोई इशू नहीं आएगी। तो मित्रों, यही थी सिंह राशि वालों की आज की राशिफल। आइए जानते हैं कन्या राशि के बारे में। मित्रों, कन्या के सामने जो आपको अक्षर दिखाई दे रही है, जैसे कि ढो, पा, पी, पू, मूर्धन्य स, न, ठ, पे, पो, इनमें से अगर किसी भी अक्षर से आपका नाम शुरू होता है तो आपकी जो राशि है वो कन्या हुई। जैसे कि पंकज भी अगर आपका नाम है प अक्षर पर में तो भी आपकी राशि कन्या हुई, कन्या ही हुई। जैसे कि पुष्पा नाम है आपका तो भी आपकी राशि कन्या हुई। पी अक्षर पर में जैसे कि पिंकेश नाम है तो भी आपकी राशि कन्या ही हुई। अब इनमें से किस अक्षर पर में क्या नाम है आपका, अब आप सभी का नाम तो मुझे याद नहीं या आप सभी का नाम तो मैं नहीं जानता, इसलिए आप अपना नाम कमेंट में लिख के मुझे बताएं क्या नाम है आपका। मित्रों, और आपके जो राशि स्वामी हैं वो बुध देवता हुए। आपका जो जीवन रत्न है वो पन्ना हुआ। मित्रों, आपका जो भाग्यशाली दिन है वो बुधवार है और आपका जो भाग्यशाली रंग है वो हरा है। मित्रों, अगर आप कोई रत्न, पत्थर, स्टोन, जेम्स धारण करना चाहते हो तो पन्ना नाम का एक ऐसा रत्न है जिसको आप धारण कर सकते हो। लेकिन हमारे जो भाई बंधु इस रत्न को धारण करने में सक्षम नहीं है, वो लोग इसके बदले में ओनिक्स भी धारण कर सकते हैं जो कि इसका छोटा भाई है।
अंतर यह है कि ओनेक्स आप डेढ़ से दो साल पहन के रख सकते हो, उसके बाद आपको बदलना पड़ेगा क्योंकि उसकी पावर, उसकी क्षमता समाप्त हो जाती है। और पन्ना को सात से दस साल तक आप पहन के रख सकते हो मित्रों। लेकिन जो भाई बंधु ओनेक्स अथवा पन्ना धारण करने में सक्षम नहीं है, वो लोग अपने जीवन रत्न के बदले में जीवन मंत्र का जाप करेंगे। <clears throat> उनका जीवन मंत्र है ओम बुंग बुधाय नमः, ओम बुंग बुधाय नमः, ओम बुंग बुधाय नमः। बुंग जो है सो उनका जीवन मंत्र है, इसलिए आपको इस मंत्र का जाप करना चाहिए। फायदा आपको जितना उस रत्न को धारण करके मिलेगा उतना ही इस मंत्र के जाप से भी मिलेगा। मित्रों, इस मंत्र का जाप का दो शर्त है। पहला शर्त यह है कि इस मंत्र का जाप केवल और केवल आप बुधवार के दिन से शुरुआत कर सकते हो, स्टार्ट कर सकते हो। और दूसरा शर्त यह है कि इस मंत्र का जाप आप केवल और केवल रुद्राक्ष की माला पर में करोगे। मित्रों, बुधवार के दिन सुबह में मॉर्निंग में स्नान वगैरह करके एक रुद्राक्ष की माला लेके आसनी लगा के बैठ जाना है और इस मंत्र का एक माला जाप कर लेना है। उसके बाद ऐसे ही डेली कंटिन्यू करना है। इस मंत्र के जाप से अथवा इस रत्न के धारण करने से क्या फ़ायदा होगा आपको? आपकी स्मरण शक्ति जो है चमत्कारिक रूप से बढ़ जाएगी। आपको कोई भी चीज़ एक ही बार में देखोगे और आपको याद हो जाएगा। अगर आपके घर में धन संपत्ति की दिक्कत है तो वो समस्या दूर हो जाएगी। आर्थिक स्थिति अगर ख़राब है तो वो दूर हो जाएगी। पैसे से संबंधित किसी भी प्रकार की समस्या है तो वो दूर हो जाएगी। नौकरी अथवा व्यापार में दिक्कत आ रही है वो दूर हो जाएगी। मन में बेचैनी रहती है वो दूर हो जाएगी। सकारात्मक परिणामों की प्राप्ति होगी। तो मित्रों, आइए अब आगे विशेष जानते हैं कन्या राशि के बारे में कि क्या है। कन्या राशि वालों का आज का राशिफल आज यानी कि 14 नवंबर 2019 दिन गुरुवार। लाभ लेने के लिए बड़ों को अपनी अतिरिक्त ऊर्जा का सकारात्मक उपयोग करना चाहिए। संदिग्ध आर्थिक लेन देन में फंसने से सावधान रहें। आज आप जिस सामाजिक कार्यक्रम में जाएंगे वहां आप सबके ध्यान का केंद्र होंगे। जाहिर तौर पर रोमांस के लिए पर्याप्त मौके मिलेंगे, लेकिन ऐसा बहुत कम समय के लिए है। अहम लोगों से बातचीत करते वक्त अपने आंख कान खुले रखिए। हो सकता है कि आपके हाथ कोई कीमती बात या विचार लग जाए। अपने व्यक्तित्व का रंग रूप को बेहतर बनाने का कोशिश संतोषजनक साबित होगा। अपने साथी पर किया गया संदेह एक बड़ी लड़ाई का रूप भी ले सकता है। मित्रों, स्वास्थ्य के लिहाज से आज का दिन आपका सामान्य रहने वाला है। धन संपत्ति के मामले में समय उतना अच्छा नहीं है। पारिवारिक जीवन भी आपका अच्छा रहने वाला है। प्रेम संबंध और वैवाहिक जीवन के मामले में मिला जुला करके समय ठीक ठाक रहेगा, यानी कि सामान्य रहने वाला है। व्यवसायिक जीवन आज आपका बढ़िया, यानी कि बिजनेस आपका बढ़िया चलने वाला है। फायदा होने के योग दिखाई दे रहे हैं। और जो विद्यार्थी हैं, पढ़ाई लिखाई करते हैं, उनके लिए भी आज का दिन बढ़िया है। अगर कोई रिजल्ट आने वाला है तो वो भी अच्छा रहेगा। मित्रों, नौकरी करने वाले लोगों के लिए भी आज का दिन बढ़िया है। नौकरी में बिना किसी संघर्ष के, बिना किसी टेंशन के आज का दिन बीतेगा। उपाय आपके लिए यह है कि नशेबाजी से दूर रहें, इससे आपकी आर्थिक हालात जो है वो बेहतर हो जाएगी। तो मित्रों, यही थी कन्या राशि वालों की आज की राशिफल। तुला राशि।
मित्रों, आइए तुला राशि के बारे में जानते हैं। तुला के सामने जो आपको अक्षर दिखाई दे रहा है, जैसे कि र, रा, री, रू, रे, रो, ता, ती, तू, ते, इन सब में से अगर किसी भी अक्षर से आपका नाम शुरू होता है तो आपकी जो राशि है वो तुला हुई। आपके जो राशि स्वामी हैं वो शुक्र देवता हुए और आपका जो जीवन रत्न है वो ओपल अथवा हीरा हुआ। मित्रों, हमारे जो भाई बंधु कोई रत्न, कोई जेम्स, पत्थर, स्टोन, रिंग अथवा आप जो भी कहते हो वो धारण करना चाहते हो तो आप हीरा धारण कर सकते हो अगर आप सक्षम हो तो। जो भाई बंधु हीरा धारण करने में सक्षम नहीं है वो लोग ओपल फायर धारण करेंगे। जो लोग ओपल फायर धारण करने में सक्षम नहीं है वो लोग सिर्फ प्लेन ओपल धारण करेंगे। जो लोग ओपल भी प्लेन धारण करने में सक्षम नहीं है वो लोग केवल और केवल स्फटिक धारण करेंगे। मित्रों, अंतर ये है कि ओपल अथवा ओपल फायर आप पाँच से सात साल तक धारण करके रख सकते हो, हीरा आजीवन धारण करके रख सकते हो, क्योंकि ओपल अथवा ओपल फायर की शक्ति जो है वो पाँच से सात साल बाद समाप्त हो जाती है। स्फटिक अगर धारण करते हो उसका डेढ़ से दो साल बाद उसकी पावर समाप्त हो जाती है। मित्रों, लेकिन जो लोग इस सभी को धारण करने में सक्षम नहीं होंगे, क्या उनके जीवन से समस्या का अंत नहीं होगा? निश्चित रूप से होगा। उनको क्या करना है कि इसके बदले में, जीवन रत्न के बदले में उसके टक्कर का जीवन मंत्र का दैनिक जाप करना है। जीवन मंत्र है ओम शुंग शुक्राय नमः, ओम शुंग शुक्राय नमः। आपका जो संपूर्ण जीवन टिका हुआ है तुला राशि वाले, वो शुंग नाम का एक बीज मंत्र है, उस पर में आपका संपूर्ण जीवन टिका हुआ है। मित्रों, इस मंत्र के जाप करने का विधान ये है कि आप शुक्रवार के दिन मॉर्निंग में स्नान वगैरह करके रुद्राक्ष की माला लेके आसनी जमीन पे बिछा करके बैठ जाओगे और उसके बाद इस मंत्र का जाप स्टार्ट करोगे। शुक्रवार के दिन से ही इस मंत्र का जाप स्टार्ट करना है। उसके बाद दैनिक इसी प्रकार से स्नान करके मॉर्निंग में और इस मंत्र का जाप करना है। मित्रों, इस मंत्र के जाप से अथवा इस रत्न को धारण करने से फ़ायदा आपका क्या होगा मैं आपको बता देता हूँ। मित्रों, ये एक बहुत ही चमत्कारिक मंत्र है। धीरे धीरे आपको ये मालामाल करता जाएगा, पैसे से संबंधित समस्याओं को ये दूर करता जाएगा। आपके धन, यश, सौंदर्य, रूप, इज्जत, प्रतिष्ठा, यश में वृद्धि करना शुरू कर देगा। कहते हैं कि अगर किसी व्यक्ति को मधुमेह की बीमारी है तो वो लोग अगर इस रत्न को धारण करते हैं अथवा इस मंत्र का जाप करते हैं तो उसमें भी ये लाभदायक सिद्ध होता है। इसलिए दैनिक रूप से इस मंत्र का जाप करें और इस रत्न को अगर आप धारण कर लेते हैं तो भी अगर आप चाहें तो इस मंत्र का जाप कर सकते हैं। यही थी मित्रों तुला राशि के बारे में कुछ महत्वपूर्ण जानकारी।
तुला राशि वालों का आज का दिन कैसा रहेगा? मित्रों 14 नवंबर 2019 गुरुवार स्पेशल, गुरुवार का दिन कैसा रहेगा? मित्रों, सेहत बढ़िया रहेगी, केवल एक दिन को नज़र में रखकर जीने की आपकी आदत पर काबू रखें और ज़रूरत से ज़्यादा वक्त व पैसा मनोरंजन पर लगाएं। मित्रों, पढ़ाई लिखाई में कम रुचि के चलते बच्चे आपको थोड़ा निराश कर सकते हैं। अगर आप खुले दिल से अपनी बात रखें तो आपकी मोहब्बत आज आपके सामने प्यार के फरिश्ते के रूप में आएगी। पैसे बनाने के उन नए विचारों का उपयोग करें जो आज आपके जहन में आए। दीर्घावधि में कामकाज के सिलसिले में की गई यात्रा फायदेमंद साबित होगी। आज आपका आपस में कुछ ज़्यादा विवाद हो सकता है, जिसके दुर्गामी परिणाम वैवाहिक जीवन के लिए नकारात्मक हो सकते हैं। मित्रों, स्वास्थ्य के लिहाज से आज का दिन आपका जरूर बहुत बढ़िया रहने वाला है। धन संपत्ति के मामले में समय उतना अच्छा नहीं है। पारिवारिक जीवन आज आपका बढ़िया नहीं रहने वाला है। मित्रों, प्रेम संबंध और वैवाहिक जीवन के मामले में समय आज आपका अच्छा रहने वाला है और बिजनेस भी आज आपका बहुत बढ़िया चलने वाला है। पढ़ाई लिखाई में विद्यार्थी को मन लगेगा। नौकरी करने वाले लोगों को आज टेंशन मुक्त नौकरी करने का मौका मिलेगा। अगर आप कोई काम करते हैं तो उसमें आपके सीनियर्स और आपके वरिष्ठों का आपको सपोर्ट प्राप्त होगा, आपकी प्रशंसा करेंगे। मित्रों, उपाय आपके लिए यह है कि सफ़ेद संगमरमरी पत्थर पर सफ़ेद चंदन लगाकर जल प्रवाहित करने से पारिवारिक जीवन जो है आपका वो अच्छा रहेगा। तो यही थी मित्रों तुला राशि वालों की आज की राशिफल। आइए जानते हैं वृश्चिक राशि के बारे में। मित्रों, वृश्चिक के सामने जो आपको अक्षर दिखाई दे रहा है, जैसे कि तो, ना, नी, नु, ने, नो, य आकार, य दीर्घी अथवा हर्षिकार, य दीर्घु अथवा हर्षुकार, इन सब में से अगर किसी भी अक्षर से आपका नाम शुरू होता है तो आपकी जो राशि है वो वृश्चिक होती है। जैसे कि आपका नाम मान लो नी अक्षर पे है नीलेश अथवा नीलू, य अक्षर पर में है यश अथवा यशराज अथवा <laughs> यमराज, आपका जो भी नाम है मुझे तो याद नहीं, आप अपना नाम कमेंट करके मुझे ज़रूर बता सकते हो। मित्रों, तो आपकी जो राशि है वो वृश्चिक ही हुई और आपके जो राशि स्वामी हैं वो मंगल देवता हुए। आपका जीवन रत्न जो है वो मूंगा हुआ। आपके लिए जो भाग्यशाली दिन है वो मंगलवार हुआ। आपके लिए जो भाग्यशाली रंग है वो लाल हुआ। मित्रों, अगर आप कोई पत्थर, स्टोन, रत्न, जेम्स धारण करना चाहते हो तो मूंगा नाम का रत्न आप धारण कर सकते हो। मित्रों, मूंगा एक बहुत ही चमत्कारिक लेकिन खतरनाक रत्न भी है। जो लोग, जो भाई बंधु मूंगा को धारण करने में सक्षम नहीं है, वो लोग मूंगा के बदले में अपने जीवन रत्न के बदले में जीवन मंत्र का भी जाप कर सकते हैं। जीवन मंत्र है ओम मंग मंगलाय नमः, ओम मंग मंगलाय नमः, मंग जो है, मंग, यही आपका बीज मंत्र है। इसी मंग अक्षर पर में, यही मंग नाम का जो बीज मंत्र है, इस पर में आपका संपूर्ण जीवन टिका हुआ है वृश्चिक राशि वाले। मित्रों, इस मंत्र का आपको दैनिक 108 बार जाप करना है। इस मंत्र के जाप का शर्त क्या है कि इस मंत्र का जाप आप केवल और केवल मंगलवार के दिन से उठा सकते हो, शुरू कर सकते हो। और दूसरा शर्त यह है कि इस मंत्र का जाप आप रुद्राक्ष के माला पर में करोगे। मित्रों, इस मंत्र के जाप के लिए आप मंगलवार के दिन सुबह में स्नान वगैरह करके रुद्राक्ष के माला को लेकर के एक आसन जमीन पे बिछा करके और वहाँ पर में आप बैठ करके उस मंत्र का जाप स्टार्ट कर दोगे और दैनिक रोज इसी हिसाब से जाप करोगे। इस मंत्र के जाप के जाप से अथवा इस रत्न को धारण करने से आपको क्या फ़ायदा होगा? मित्रों, अगर आप इस रत्न को धारण करते हो अथवा इस मंत्र को जाप करते हो तो आपके साहस में चमत्कारिक रूप से वृद्धि हो जाएगी, आपका आत्मविश्वास बढ़ जाएगा। अब पुलिस, आर्मी, डॉक्टर, प्रॉपर्टी के काम करने वाले, हथियार निर्माण करने वाले, सर्जन, कंप्यूटर सॉफ्टवेयर अथवा हार्डवेयर इंजीनियर लोगों को मूंगा धारण करना चाहिए अथवा इस मंत्र का जाप करना चाहिए। मित्रों, अगर आपको रक्त संबंधी बीमारी है, पीलिया है, मिर्गी है, तो भी उस बीमारी को ये दूर करने में सक्षम है। मित्रों, मंत्र का तो कोई साइड इफेक्ट नहीं है, लेकिन अगर आप इस रत्न को धारण करते हो और आपको कुछ ऐसा महसूस होता है जैसे कि अचानक से दुर्घटना हो जाना, जीवन साथी के बीच में तनाव, टेंशन हो जाना, परिवार में कलह हो जाना, आपके कुटुंब रिलेटिव से मनमुटाव हो जाना, वाणी में दोष हो जाना, तो आपको समझना चाहिए कि मूंगा आपको सूट नहीं कर रहा है, आपको तत्क्षण मूंगा उतार देना चाहिए। वृश्चिक राशि वालों का आज का राशिफल यानी कि 14 नवंबर 2019 गुरुवार स्पेशल। मित्रों, स्वास्थ्य के लिहाज से आज का दिन आपका बहुत अच्छा है। आपकी खुशमिजाजी ही आपके आत्मविश्वास में बढ़ोतरी करेगी। यात्रा आपको थकान और तनाव देगी, लेकिन आर्थिक तौर पर फायदेमंद साबित होगी। आपके व्यक्तिगत मोर्चे पर कोई बड़ी चीज होने वाली है जो आपके और आपके परिवार के लिए उल्लास लेकर आएगी। आज आपको अपने प्रिय की याद सताएगी। किसी भी तरह की साझेदारी करने से पहले उनके बारे में अपनी अंदरूनी भावना की बात जरूर सुने। यात्रा और शिक्षा, यात्रा और शिक्षा से जुड़े काम अपनी आपकी जागरूकता में वृद्धि करेंगे। आपके और आपके जीवन साथी के बीच कोई बाहरी व्यक्ति दूरी पैदा करने की कोशिश कर सकता है, लेकिन आप दोनों चीज़ें संभाल लेंगे। मित्रों, स्वास्थ्य के लिहाज से आज का दिन आपका बहुत बढ़िया रहने वाला है। धन संपत्ति के मामले में समय उतना अच्छा नहीं है। पारिवारिक जीवन भी आपका बढ़िया रहने वाला है। प्रेम संबंध और वैवाहिक जीवन के मामले में आज आपको परेशानियों का सामना करना पड़ेगा। व्यवसाय यानी कि बिजनेस आज आपका बहुत अच्छा नहीं चलने वाला है। नौकरी करने वाले लोगों को भी कुछ ना कुछ परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। संघर्ष और टेंशन आपके सामने आ सकती है। मित्रों, पढ़ाई लिखाई करने वाले विद्यार्थियों के लिए भी आज का दिन बढ़िया नहीं है। पढ़ाई लिखाई में मन नहीं लगेगा। अगर कोई रिजल्ट आने वाला है तो वो आपके पक्ष में नहीं होगा। उपाय आपके लिए यह है कि गणेश चालीसा अथवा आरती का पाठ करने से आपकी आर्थिक स्थिति जो है वो अच्छी जरूर हो जाएगी। तो यही थी वृश्चिक राशि वालों की आज की राशिफल।
आइए पहले कुछ विशेष बातें जानते हैं धनु राशि के बारे में। मित्रों, धनु के सामने जो आपको अक्षर दिखाई दे रही है, जैसे कि ये, यो, भा, भी, भू, धा, फा, ढा, भे, इनमें से अगर किसी भी अक्षर से, किसी भी अक्षर से आपका नाम शुरू होता है तो आपकी जो राशि है वो धनु हुई। आपके जो राशि स्वामी है वो बृहस्पति देवता हुए और आपका जो जीवन रत्न है वो पुखराज हुआ। मित्रों, पुखराज आपका जो भाग्यशाली दिन है वो बृहस्पतिवार है और आपका जो भाग्यशाली रंग है वो पीला है। मित्रों, अगर आप कोई रत्न, पत्थर, स्टोन, जेम्स, रिंग धारण करना चाहते हो तो पुखराज नाम का एक ऐसा रत्न है जिसको आप धारण कर सकते हो। लेकिन पुखराज एक महंगा रत्न है, हो सकता है आप में से बहुत सारे भाई बंधु इस रत्न को धारण करने में सक्षम नहीं हो तो पुखराज के बदले में उसका एक छोटा भाई है जिसका नाम है सुनैला। सुनैला को भी आप धारण कर सकते हो। अंतर यह है कि सुनैला का पावर डेढ़ से दो साल रहता है और पुखराज का पावर पाँच से सात साल अथवा दस साल, ज़्यादा बढ़िया क्वालिटी का है तो दस साल। <clears throat> इस रत्न को आप धारण करके रख सकते हो। और मित्रों, इस रत्न को धारण करने से क्या फ़ायदा होगा आपको, मैं आपको बता देता हूँ। इस रत्न के धारण करने से आपकी प्रसिद्धि बढ़ने लगेगी, आप पॉपुलर होने लगोगे, आपके मान सम्मान में वृद्धि होने लगेगी, शिक्षा और करियर के क्षेत्र में चमत्कारिक रूप से ये आपको फ़ायदा करेगा। आपके संतान के क्षेत्र में, विद्या के क्षेत्र में, धन के क्षेत्र में और यश के क्षेत्र में, प्रतिष्ठा के क्षेत्र में आपको ये चमत्कारिक रूप से फ़ायदा करेगा और आपको सफलता दिलाएगा। लेकिन <clears throat> जो लोग इस रत्न को धारण करने में सक्षम नहीं हैं, वो लोग अपने जीवन रत्न के बदले में जीवन मंत्र का जाप करेंगे। जीवन मंत्र है उनका ओम ब्रिंग बृहस्पतये नमः, ओम ब्रिंग बृहस्पतये नमः। ब्रिंग जो है वही जीवन मंत्र है आपका और ब्रिंग पर में ही आपका संपूर्ण जीवन टिका हुआ है। मित्रों, आपको क्या करना है, इस मंत्र के जाप का विधि ये है अथवा विधान ये है कि इस मंत्र का जाप आप बृहस्पतिवार के दिन से स्टार्ट कर सकते हो, रुद्राक्ष के माला पर में कर सकते हो। आपको क्या करना है कि बृहस्पति आने वाले बृहस्पतिवार के दिन आपको सुबह में स्नान वगैरह करके एक रुद्राक्ष की माला हाथ में ले लेनी है, एक आसनी ले लेना है और बैठ जाना है आसनी ज़मीन पे बिछा करके और इस मंत्र का बृहस्पतिवार के दिन से जाप शुरू कर देना है और दैनिक रोज इसी प्रकार कम से कम एक माला जाप करना है। ज़्यादा से ज़्यादा आप जितना करोगे आपके लिए वो बेनिफिशियल रहेगा।
मित्रों, इस मंत्र का अगर आप रोज जाप करते हो तो रत्न धारण करने से जितनी फायदा होंगे वो सारे फायदे आपको इस मंत्र के जाप से होंगे। साथ में इस मंत्र का आप जीवन भर जाप कर सकते हो, इसका कोई टाइम पीरियड नहीं है कि एक साल में इसका पावर कम हो जाएगा और दो साल में इसका पावर कम हो जाएगा या दस साल में इसका पावर कम हो जाएगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। इसलिए इस मंत्र का जाप करते रहें और अपने जीवन से सभी समस्याओं को धीरे धीरे करके समाप्त कर लें। धनु राशि वालों का आज का राशिफल 14 नवंबर 2019 गुरुवार स्पेशल। ऊर्जा और उत्साह का अतिरिक्त, ऊर्जा और उत्साह का अतिरेक आपको घेर लेगा और आप सामने वाले सभी मौकों का भरपूर फायदा उठाने में सक्षम होंगे। पुराने निवेशों के चलते आय में बढ़ोतरी नजर आ रही है। अपना कुछ समय दूसरों को देने के लिए अच्छा दिन है। आज हो सकता है कि पहली नज़र में ही आपको कोई पसंद कर ले। आज कार्यालय में आपको कुछ अच्छा समाचार सुनने को मिल सकता है। सामाजिक और धार्मिक समारोह के लिए बेहतरीन दिन है। आज से पहले शादीशुदा जिंदगी इतनी अच्छी कभी नहीं रही। मित्रों, स्वास्थ्य के लिहाज से आज का दिन आपका बढ़िया रहने वाला है। धन संपत्ति के मामले में भी ठीक ठाक रहने वाला है। पारिवारिक जीवन भी आपका सुखद रहने वाला है। प्रेम संबंध और वैवाहिक जीवन के मामले में तो आज का दिन आपका सबसे बेहतरीन रहने वाला है। प्रेमी प्रेमिका हो अथवा पति पत्नी, दोनों आज प्रेम के रंग में ही रंगे रहेंगे। प्रेम और स्नेह की तो आज बारिश होने वाली है। बिजनेस आज आपका बढ़िया, बहुत बढ़िया भी नहीं या बहुत खराब भी नहीं, सामान्य चलने वाला है। नौकरी करने वाले लोगों के लिए भी दिन ठीक ठाक रहने वाला है। पढ़ाई लिखाई करने वाले विद्यार्थियों का भी दिन अच्छा है। उपाय यह है कि एक सिक्के का धातु का एक सिक्के का टुकड़ा अपनी जेब में रखने से नौकरी और बिजनेस में आपको तरक्की मिलेगी। प्रयास करें कि एक सिक्का कोई अथवा सिक्का हो तो नहीं तो कोई धातु का टुकड़ा आप अपनी जेब में रख सकते हैं, इससे आज आपको फायदा होगा। तो मित्रों, यही थी धनु राशि वालों की आज की राशिफल। आइए जानते हैं मकर राशि के बारे में कुछ महत्वपूर्ण जानकारी। मित्रों, मकर के सामने जो आपको अक्षर दिखाई दे रहा है, जैसे कि भो, जा, जी, खी, खू, खे, खो, गा और गी, इन सब में से अगर किसी भी अक्षर से आपका नाम शुरू होता है तो आपकी जो राशि है वो मकर हुई। आपके जो राशि स्वामी हैं वो शनि देवता हुए और आपका जो जीवन रत्न है वो नीलम हुआ। आपका जो शुभ दिन है वो शनिवार हुआ और आपका जो शुभ रंग है वो नीला हुआ। मित्रों, अगर आप कोई रत्न, पत्थर, स्टोन, जेम्स, रिंग कुछ भी धारण करना चाहते हो तो आप नीलम नाम का एक ऐसा रत्न है जिसको धारण कर सकते हो। मित्रों, जो लोग नीलम को धारण करने में सक्षम नहीं होंगे, क्योंकि नीलम एक आ, बहुत कीमती रत्न है, बहुत कॉस्टली रत्न है, तो इसके बदले में आप नीली धारण कर सकते हैं। लेकिन मित्रों, नीलम एक चमत्कारिक रत्न भी है और नीलम एक खतरनाक रत्न भी है। इसको धारण करने से क्या फ़ायदा क्या नुकसान होगा मैं आपको बता देता हूँ। मित्रों, अगर आप नीलम धारण करते हो तो नीलम आपको आसमान पर उठा सकता है तो खाक में भी मिला सकता है अगर आपको सूट नहीं किया तो। ये कुछ ही समय में आपको राजा बना सकता है तो कुछ ही समय में रंक भी बना सकता है। मित्रों, इसलिए बिना कुंडली की जांच करवाए हुए नीलम आप धारण ना करें अथवा नीली भी धारण ना करें। इस रत्न को धारण करने से आपकी दूरदृष्टि बढ़ जाएगी, आप बहुत दूर तक भविष्य में देख पाओगे, कार्य कुशलता आपकी बढ़ जाएगी, आप किसी भी काम को करने की जो क्वालिटी होगी वो आप में बढ़ जाएगी, ज्ञान भी बढ़ जाएगा और, और बहुत जल्द ये आपको प्रसिद्ध कर देगा। लेकिन अगर ये आपको सूट नहीं कर रहा है तो शुरू में ही आपको अकारण हाथ पैर में दर्द होना शुरू हो जाएगा, ज़बरदस्त दर्द होने लगेगा, बुद्धि आपकी विपरीत हो जाएगी, धीरे धीरे करके संघर्ष जो है बढ़ने लगेगा और आपकी ज़िंदगी जो है अपने ही टेंशनों में उलझ के रह जाएगी। इसलिए ऐसा जब भी आपको लगे नीलम अथवा नीली को तुरंत उतार दें, क्योंकि वो आपको सूट नहीं कर रहा है। मित्रों, लेकिन जो लोग अपने जीवन रत्न को धारण करने में सक्षम नहीं है, और एक चीज़ और बता दूं कि बिना कुंडली की जांच करवाए हुए आप इस रत्न को धारण ना करें। मित्रों, जो लोग इस रत्न को धारण करने में सक्षम नहीं है वो लोग अपने जीवन मंत्र का जाप करेंगे। आपका जीवन मंत्र है ओम शंग शनैश्चराय नमः, ओम शंग शनैश्चराय नमः। शंग जो है यही आपके जीवन का मूल आधार है, मूलभूत आधार है, यही आपका बीज मंत्र है। इस मंत्र का आपको दैनिक 108 बार जाप करना है। शर्त यह है कि इस मंत्र का जाप आप रुद्राक्ष के माला पर में करोगे और दूसरा शर्त यह है कि शनिवार के दिन से ही इस मंत्र का जाप करोगे, आपके जीवन की जितनी भी समस्याएं हैं वो धीरे धीरे करके सब समाप्त हो जाएंगी। मकर राशि वालों का आज का राशिफल यानी कि 14 नवंबर 2019 गुरुवार स्पेशल। अपना तनाव दूर करने के लिए परिवार वालों की मदद लें, उनकी सहायता को खुले दिल से स्वीकार करें, अपनी भावनाओं को दबाएं और छुपाएं नहीं, अपने जज्बात दूसरों के साथ साझा करने से फ़ायदा मिलेगा। कुछ खरीदने से पहले उन चीज़ों का इस्तेमाल करें जो पहले से ही आपके पास है। एक खुशनुमा और बढ़िया शाम के लिए आपका घर मेहमानों से भर सकता है। आपको अपनी ओर से सबसे अच्छा बर्ताव करने की ज़रूरत है, क्योंकि आपके प्रिय का मूड बहुत अनिश्चित होगा। नई चीज़ों को सीखने की आपकी ललक काबिल तारीफ है। आपका आकर्षक और चुंबकीय व्यक्तित्व सभी के दिलों को अपनी तरफ खींच लेगा। खर्चों को लेकर के जीवन साथी से ताना तानी भी संभव है। मित्रों, स्वास्थ्य के लिहाज से आज का दिन आपका बढ़िया नहीं है। धन संपत्ति के मामले में समय सामान्य रहने वाला है। पारिवारिक जीवन आज आपका बहुत बढ़िया रहने वाला है। व्यवसाय यानी कि बिजनेस भी आज आपका अच्छा चलने वाला है। नौकरी करने वाले लोगों के लिए भी आज का दिन बहुत बढ़िया है। पढ़ाई लिखाई करने वाले विद्यार्थियों को आज पढ़ाई लिखाई में मन लगेगा और अच्छा प्रदर्शन कर पाएंगे। अगर कोई रिजल्ट आने वाला है तो वो भी पॉजिटिव होगा। लेकिन प्रेम संबंध और वैवाहिक जीवन के मामले में समय जो है आज आपका वो अच्छा नहीं रहने वाला है। उपाय आपके लिए ये है कि सुगंधित चीज़ों का प्रयोग करने से स्वास्थ्य लाभ आपको प्राप्त होगा।
आपको हेल्थ संबंधी जो है कोई इशू नहीं आएगी। तो मित्रों, यही थी मकर राशि वालों की आज की राशिफल। आइए जानते हैं कुंभ राशि के बारे में कुछ विशेष बातें। मित्रों, कुंभ के सामने जो आपको अक्षर दिखाई दे रहा है, जैसे कि गु, गे, गो, सा, सी, सु, से, सो और दा, इन सब में से अगर किसी भी अक्षर से आपका नाम शुरू होता है तो आपकी जो राशि है वो कुंभ हुई। आपके जो राशि स्वामी है वो शनि देवता हुए और आपका जो जीवन रत्न है वो नीलम हुआ। मित्रों, अगर आप कोई रत्न, पत्थर, स्टोन, जेम्स धारण करना चाहते हो तो नीलम नाम का रत्न आप धारण कर सकते हो। लेकिन याद रहे, नीलम एक खतरनाक और चमत्कारिक दोनों रत्न है मित्रों, इसलिए अपनी कुंडली की बिना जांच करवाए हुए इस रत्न को धारण ना करें। नीलम अगर आप धारण करते हो तो इससे क्या फ़ायदा और क्या नुकसान हो सकता है आपको, मैं आपको बता देता हूँ। मित्रों, नीलम एक ऐसा रत्न है जो आपको कुछ ही समय में राजा बना सकता है और नीलम एक ऐसा रत्न है अगर आपको सूट नहीं किया तो कुछ ही समय में आपको रंक भी बना सकता है। मित्रों, नीलम धारण करने के बाद व्यक्ति जो है सो दूरदृष्टि प्राप्त कर लेता है, भविष्य में देखने की क्षमता प्राप्त कर लेता है। किसी भी कार्य को करने के लिए कार्य कुशलता उसके पास आ जाती है, क्वालिटी आ जाती है, उसके ज्ञान में वृद्धि हो जाती है, उसको बहुत जल्द प्रसिद्धि की प्राप्ति हो जाती है। लेकिन जिस किसी व्यक्ति को नीलम सूट नहीं किया उसको क्या होगा? शुरुआती लक्षण यह है कि अकारण ही हाथ पांव में दर्द होना शुरू हो जाते हैं, मुंह फूल जाता है, बुद्धि विपरीत हो जाती है, धीरे धीरे संघर्ष बढ़ने लगता है, व्यक्ति अपने ही जिंदगी के संघर्षों में उलझ कर रह जाता है। इसलिए नीलम धारण करने के बाद ये गौर जरूर फरमाएं कि आपको ये सूट कर रहा है अथवा सूट नहीं कर रहा है। मित्रों, जो लोग इस रत्न को धारण करने में सक्षम नहीं है वो लोग इसके बदले में अपने जीवन मंत्र का जाप करेंगे। आपका जीवन मंत्र है ओम शंग शनैश्चराय नमः, ओम शंग शनैश्चराय नमः। शंग जो है यही आपके जीवन का मूलभूत आधार है, यही कुंभ राशि वालों के जीवन का मूलभूत आधार है। मित्रों, इस मंत्र के जाप का नियम यह है कि इस मंत्र का जाप आप शनिवार के दिन से स्टार्ट करोगे और शनिवार के दिन से स्टार्ट ही नहीं करोगे। इस मंत्र का जाप आप रुद्राक्ष के माला पर में करोगे। ये दो शर्त है। आपका नियम है कि शनिवार के दिन सुबह में स्नान वगैरह करके एक आसनी ले लेना है, आसन, एक रुद्राक्ष की माला ले लेनी है, जमीन पर में आसनी बिछा देना है, बैठ जाना है और एक माला शनिवार के दिन जाप कर लेना है। उसके बाद कंटिन्यू रविवार, सोमवार, मंगलवार ऐसे जाप करते चले जाना है। डेली जाप करना है 108 बार। फायदा ये होगा कि आपके जीवन की प्रत्येक समस्याओं का धीरे धीरे करके अंत हो जाएगा।
कुंभ राशि वालों का आज का राशिफल 14 नवंबर 2019 गुरुवार स्पेशल। आज अपनी सेहत, आज आपकी सेहत जो है अच्छी रहेगी, जिसके चलते आप सफलता की ओर तेज़ी से बढ़ेंगे। ऐसी हर चीज़ से परहेज करें जिससे आपकी शक्ति नष्ट ना हो। दीर्घावधि मुनाफे के नज़रिए से स्टॉक और म्यूचुअल फंड में निवेश करना फायदेमंद रहेगा। अपने जीवन साथी के साथ बेहतर समझ जिंदगी में सुकून, खुशी और समृद्धि लाएगी। आज आप अपने दोस्तों की महक उनकी अनुपस्थिति में महसूस करेंगे। आपके पास आज अपनी क्षमताओं को दिखाने के मौके होंगे। आज कुछ ऐसा दिन है जब चीज़ें उस तरह की नहीं होंगी जैसी आप चाहते हैं। आज आपको अपने जीवन साथी का दैवीय पक्ष देखने को मिल सकता है। मित्रों, स्वास्थ्य के लिहाज से आज का दिन आपका बढ़िया है। धन संपत्ति के मामले में भी समय अच्छा है। पारिवारिक जीवन आपका बहुत सुखद रहने वाला है। प्रेम संबंध और वैवाहिक जीवन के मामले में समय आज ना ही बहुत बढ़िया ना ही बहुत खराब, मिला जुला ठीक ठाक रहने वाला है। बिजनेस के मामले में भी समय आज आपका अच्छा रहने वाला है। मित्रों, पढ़ाई लिखाई करने वाले विद्यार्थियों के लिए आज का दिन बढ़िया है, अच्छा प्रदर्शन कर पाएंगे। नौकरी करने वाले लोगों को भी आज टेंशन मुक्त काम का काम की प्राप्ति होगी और सीनियर्स और वरिष्ठ अधिकारियों का सपोर्ट प्राप्त होगा। उपाय आपके लिए ये है कि अपने प्रेमी प्रेमिका को चांदी की रिंग अगर आप गिफ्ट में देते हैं तो इससे आपकी लव लाइफ जो है वो ज़्यादा अच्छी रहेगी। तो यही थी कुंभ राशि वालों का आज का राशिफल। आइए जानते हैं कुछ विशेष बातें मीन राशि के बारे में। मित्रों, मीन के सामने जो आपको अक्षर दिखाई दे रहा है जैसे कि दी, दू, थ, झ, य, दे, दो, चा, ची, इनमें से अगर किसी भी अक्षर से आपका नाम शुरू होता है तो आपकी जो राशि है वो मीन हुई। जैसे कि दी से अगर आपका नाम दीपक है तो आपकी राशि मीन हुई। जैसे आपका नाम चौ से चंदन है तो भी आपकी राशि मीन हुई, क्योंकि चौ अक्षर जो है सो मीन का राशि है और चा अक्षर भी मीन का राशि है। इसी प्रकार से इसमें से किस अक्षर पर में और क्या नाम है आपका, आप मुझे जरूर बताएं ताकि मैं याद रख सकूं उस अक्षर से उस नाम को और वीडियो में ले सकूं। मित्रों, आपके जो राशि स्वामी हैं वो बृहस्पति देवता हैं। आपका जीवन रत्न जो है वो पुखराज है। आपका जो भाग्यशाली लकी डे है वो बृहस्पतिवार है और आपका जो लकी कलर है वो पीला है, यानी कि येलो है। मित्रों, अगर आप कोई रत्न, पत्थर, स्टोन, जेम्स, रिंग धारण करना चाहते हो तो पुखराज नाम का एक ऐसा रत्न है जिसको आप धारण कर सकते हो। मित्रों, इस रत्न को धारण करने से क्या फ़ायदा होगा आपको, मैं आपको बता देता हूं। लेकिन हमारे जो भाई बंधु इस रत्न को धारण करने में सक्षम नहीं होंगे वो लोग पुखराज के बदले में उसका एक छोटा भाई है जिसका नाम है सुनैला, उसको भी धारण कर सकते हैं। मित्रों, हम पहले जान लें कि इस रत्न को धारण करने से क्या फ़ायदा होगा। इस रत्न को धारण करने से फ़ायदा आपका ये होगा कि आपको प्रसिद्धि मिलनी शुरू हो जाएगी, पॉपुलैरिटी मिलना शुरू हो जाएगा, प्रसिद्धि के साथ साथ मान सम्मान मिलना शुरू हो जाएगा। शिक्षा और कैरियर के क्षेत्र में आपको चमत्कारिक लाभ होगा। बहुत जल्दी, बहुत कम समय में बहुत ज़्यादा आगे निकल पाओगे।
संतान के क्षेत्र में भी आपको फायदा होगा। अगर संतान से संबंधित कोई समस्या है, संतान को कोई समस्या है तो उसको भी फायदा होगा। विद्या के संबंध में फायदा होगा, धन के संबंध में फायदा होगा, यश, इज्जत, प्रतिष्ठा में सफलता प्राप्त होगी मित्रों। लेकिन जो लोग इस रत्न को धारण करने में सक्षम नहीं है वो लोग अपने जीवन मंत्र का जाप करेंगे। आपका जीवन मंत्र जो है वो है ओम ब्रिंग बृहस्पतये नमः, ओम ब्रिंग बृहस्पतये नमः। इस मंत्र का आपको दैनिक रोज 108 बार जाप करना है। इस मंत्र को जाप करने से भी आपको प्रसिद्धि की प्राप्ति होगी। आपके जीवन से जितनी भी समस्याएं हैं वो धीरे-धीरे करके दूर हो जाएंगी। अगर आपकी विवाह में समस्या आ रही है, देरी हो रही है तो वो दूर हो जाएगी। विद्या, शिक्षा, धन, दौलत, इज्जत, प्रतिष्ठा प्राप्त करने में समस्या आ रही है तो वो दूर हो जाएगी। अगर संतान से संबंधित कोई परेशानी है तो वो भी दूर हो जाएगी। शर्त यह है कि इस मंत्र का जाप आप बृहस्पतिवार के दिन से स्टार्ट करोगे और दूसरा शर्त यह है कि इस मंत्र का जाप आप रुद्राक्ष की माला पर में करोगे। नियम यह है कि आप बृहस्पतिवार के दिन सुबह में स्नान वगैरह करके एक आसन लेकर के, एक रुद्राक्ष की माला लेकर के बैठ जाओगे, आसनी बिछा करके, और उस पर में मंत्र का जाप स्टार्ट कर दोगे। मित्रों, दैनिक इसी प्रकार से बृहस्पतिवार के बाद शुक्रवार, शनिवार, रविवार, सोमवार, इस प्रकार से आप जाप करते हुए चले जाओगे। जैसे जैसे मंत्र की संख्या बढ़ती जाएगी आपके जीवन से समस्याओं का अंत होता चला जाएगा।
मीन राशि वालों का आज का राशिफल यानी कि 14 नवंबर 2019 दिन गुरुवार। मित्रों, उम्रदराज लोगों को अपनी सेहत का ध्यान रखने की जरूरत है। आकस्मिक मुनाफे या सट्टेबाजी के जरिए आर्थिक हालात सुदृढ़ होंगे। सामाजिक उत्सवों में सहभागिता का मौका मिलेगा जो आपको प्रभावशाली व्यक्तियों से संपर्क में लाएगा। आपके जीवन में प्रेम की बाहर आ सकती है। आपको जरूरत है तो बस अपने आंख कान खुले रखने की। दफ्तर की राजनीति हो या फिर कोई विवाद, चीज़ें आपके पक्ष में झुकी नजर आएंगी। मुमकिन है कि आपके अतीत से जुड़ा कोई शख्स आज आपसे संपर्क में आ सकता है और इस दिन को यादगार बना देगा। आज आपको रंग ज़्यादा चटक नजर आएंगे क्योंकि फिजाओं में प्यार का खुमार चढ़ा है। मित्रों, स्वास्थ्य के लिहाज से आज का दिन आपका अच्छा नहीं रहने वाला है। धन संपत्ति के मामले में समय बढ़िया है। पारिवारिक जीवन भी अच्छा रहने वाला है। प्रेम संबंध और वैवाहिक जीवन के मामले में समय जो है वो भी ठीक ठाक रहने वाला है। बात करूं बिजनेस की तो बिजनेस के मामले में समय आपका उतना अच्छा नहीं है, सामान्य समय है, मिला जुला के ठीक ठाक रहने वाला है। और पढ़ाई लिखाई करने वाले विद्यार्थियों के लिए भी आज का दिन मिला जुला के ठीक ठाक रहेगा। रिजल्ट अगर कोई आने वाला है तो मीडियम रहेगा और नौकरी करने वाले लोगों का भी दिन आज बढ़िया है। उपाय आपके लिए है कि हरे रंग के कपड़े अगर आज आप पहनते हैं तो आपके लिए बड़ा चमत्कारिक दिन रहेगा। तो मित्रों, यही था आज मीन राशि वालों का आज का राशि फल। उम्मीद करता हूं कि वीडियो आपको पसंद आई होगी, आपके लिए बेनिफिशियल साबित अवश्य हुई होगी। अगर वाकई कुछ ऐसा है तो आप इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, इस चैनल को सब्सक्राइब करके इसके बेल आइकन के बटन को दबा दें। एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, thank you so much. जय हिंद, वंदे मातरम।